Hello friends, good morning, Namaskar, Salam, सत श्री अकाल, Adaab. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने काम में व्यस्त होंगे। तो गाइज आज की सबसे बड़ी खबर है जिसका हम लोग को बेसब्री से इंतज़ार था कि BPSC teacher TRE 3 का रिजल्ट कब आने वाला है, तो उससे जुड़ी खबर है। आज जो है सबसे महत्वपूर्ण खबर है कि tre 3 परीक्षा से जुड़ी खबर जो है कि रिज़ल्ट कब आने वाली है, उससे जुड़ी खबर के बारे में आज हम लोग बात करेंगे। और यह न्यूज़ जो है आज बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रहा है व्हाट्सएप पे, तो इसकी हम लोग पुष्टि करेंगे कि क्या सच में जो है रिज़ल्ट देखने को मिलेगा बहुत ही जल्द। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और जो लोग मेरे चैनल पर अभी तक नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि वायरल न्यूज़ में क्या लिखा हुआ है कि 14 नवंबर से 15 नवंबर के बीच जारी होगा पहला रिजल्ट, यानी हम लोग को जो है सबसे पहले रिजल्ट देखने को मिलेगा 1 टू 5 का रिजल्ट, यानी सबसे पहले जारी होगा 1 टू 5 का रिजल्ट। और यह रिजल्ट जो है सारा रिजल्ट एक ही दिन में जारी नहीं होगा, बल्कि ये रिजल्ट जो है कई चरणों में जारी होगा। सबसे पहले 1 टू 5 का होगा, फिर उसके बाद 6 टू 8 का होगा, 9 10 का होगा, फिर 11 12 का होगा। तो सबसे खुशखबरी की बात यह है कि सबसे पहले 1 टू 5 का रिजल्ट जारी होगा। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि उसका क्या कहना है सूत्रों के हवाले से कि BPSC ने रिजल्ट कर लिया है तैयार, यानी BPSC ने जो है अपनी तरफ से पूरी तैयारी कर ली है और जो है किसी भी दिन यह रिजल्ट जारी हो सकता है। लेकिन यह डेट भी वायरल हो रहा है कि 16 से 20 नवंबर के बीच जारी होगा 6 टू 8 का रिजल्ट, यानी 14 से 15 के बीच में जो है 1 टू 5 का रिजल्ट जारी होगा और 16 से 20 नवंबर के बीच जारी होगा 6 टू 8 का रिजल्ट। और ये किसका कहना है, न्यूज़ 18 के जो पत्रकार है रजनीश कुमार का कहना है और उसी के जो है व्हाट्सएप ग्रुप से ये न्यूज़ काफ़ी वायरल हो रही है। और दूसरा हम लोग देखते हैं कि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का अब तक आयोग का नहीं मिला है रोस्टर, यानी इसके रिजल्ट में जो है अभी लेट हो सकता है। लेकिन सबसे बड़ी खुशखबरी यह है कि 1 टू 5 और 6 टू 8 का रिजल्ट हम लोग को जो है 20 तारीख के अंदर अंदर देखने को मिल जाएगा। 12 नवंबर तक जीएडी से रोस्टर मिलने की उम्मीद, यानी जब तक रोस्टर नहीं मिलेगा तब तक जो है माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का जो है रिजल्ट जारी नहीं होगा, ये रजनीश जी का कहना है। रोस्टर मिलने पर 25 नवंबर तक जारी हो सकता है माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का रिजल्ट। 30 नवंबर तक उच्च माध्यमिक का जारी हो सकता है रिजल्ट। तो ये संभावना जो है जताई जा रही है माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के बारे में। रिजल्ट के बाद शिक्षा विभाग करेगा पोस्टिंग, यानी जैसे ही रिजल्ट आएगा उसके बाद जो है BPSC जो है सारा कार्यभार जो है इसको सौंप देगा शिक्षा विभाग को, यानी बिहार एजुकेशन डिपार्टमेंट को सौंप देगा। फिर वो क्या करेगा, वो पोस्टिंग प्रक्रिया करेगा। शिक्षा विभाग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद करेगा पोस्टिंग, यानी जो है अब यह नया चीज़ देखने को मिलेगा कि सबसे पहले अभ्यर्थी का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद ही जो है उनका पोस्टिंग किया जाएगा। तो ये भी जो है काफ़ी पॉजिटिव बातें हैं।
आयोग रिजल्ट जारी कर शिक्षा विभाग को भेजेगा रिजल्ट शीट। ये तो टी आर ई वन से ही होता आ रहा है कि जो है BPSC आयोग जो है वो रिजल्ट जारी करके शिक्षा विभाग को भेज देता है, बाकी प्रक्रिया पोस्टिंग वगैरह जो है शिक्षा विभाग ही करवाती है। तो ये था आज का वायरल न्यूज़ का पुष्टि। तो हम लोग को जो है जल्द ही रिजल्ट देखने को मिल सकता है, पंद्रह नवंबर यानी चौदह पंद्रह नवंबर से जो है रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। आपका दिन शुभ हो।